Hello everyone, myself Rajat Singh, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा एक अभी नोटिफिकेशन निकाला गया है जिसमें अच्छी खासी वैकेंसी हैं और इन वैकेंसीज के बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक एवं वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती परीक्षा 2022 की। गाइस, सबसे पहले यहाँ पे हम जान लेते हैं कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है और आपको डेफिनेटली ये देख के अच्छा लगेगा कि वैकेंसी नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे ज़्यादा है, है ना। यहाँ पे टोटल वैकेंसी जो है बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक की जो टोटल कुल पद हैं वो नौ हज़ार आठ सौ बासठ है, नौ हज़ार आठ सौ बासठ कुल पद हैं। इसी के साथ साथ अगर वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक की बात करें तो इनके लिए दो सौ पंचानवे सीटें हैं यहाँ पे और कुल मिला के जो सीटें हैं दस हज़ार एक सौ सत्तावन, यानी कि आपको ये मोटे तौर पे दिखाई दे रहा है कि ओवरऑल जो सीटें हैं वो नौ हज़ार आठ सौ बासठ सीटें जो हैं वो बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए यहाँ पे आई हुई हैं। ठीक है, बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन है इसके बाद आप तुरंत यही जानना चाहते होंगे। नंबर ऑफ वैकेंसी देखने के बाद आपको तुरंत चाहिए कि कितनी वैकेंसीज के करस्पॉन्डिंग कौन कौन सी क्वालिफिकेशन चाहिए, चाहे बात करूँ बेसिक की या वरिष्ठ की। तो सीधे सीधे आपको ले चलता हूँ मैं उसी पेज पे और आपको सीधे सीधे क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए इस एग्जामिनेशन के लिए जो इन्होंने एकदम लास्ट में मेंशन कर रखा है उसको मैं आपको दिखाता हूँ कि शैक्षिक अर्हता कितनी होनी चाहिए और क्या होना चाहिए इसमें। देखिए, जैसे यहाँ पे इन्होंने साफ साफ क्लियरली पॉइंट नंबर सेवन में मेंशन कर रखा है कि थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ ताकि सभी लोगों को दिखाई देगा। इसमें देखिए पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता। सबसे पहले बात करते हैं वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक, जिसके लिए सीटें कम हैं, लेकिन यहाँ पे क्या क्वालिफिकेशन आपको चाहिए, कौन-कौन से बच्चे यहाँ पे, चूंकि इंजीनियरिंग के बच्चे ज़्यादा हैं इसलिए इंजीनियरिंग डिग्री, डिप्लोमा या बीटेक क्या क्या रिक्वायरमेंट है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है masters in engineering ME, masters in technology MTech, MTech भी किस में, कंप्यूटर साइंस में। इसके बाद IT में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में ईसीई में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से हो, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से ट्रिपल ई जिसको बोलते हैं आप लोग, electronics and telecommunication engineering ETE और electronics and instrumentation engineering EIE। कुल मिला के यहाँ पे आपके पास एमटेक की डिग्री चाहिए वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक के पद के लिए, जहाँ पे सीटें दो सौ चौरानवे या नब्बे कुछ हैं, सीटें कम थी यहाँ पे, लेकिन मोस्ट ऑफ द सीटें, जो ज़्यादा सीटें थी वो आपको भी पता है कि वो किसमें है। लगभग नौ हज़ार सीटें जो हैं आपकी जो है इस वाले पोस्ट में है बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए। यहाँ पे जैसा आप देख सकते हैं, इस बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक में आप अगर बात करेंगे कि आपके पास क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो यहाँ पे उन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है बैचलर इन इंजीनियरिंग। देखिए यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है as per the Rajasthan educational state subordinate service amendment rule 2021 in schedule second, ये वो लिखा हुआ है यहाँ पे graduate and A level PGDMC PGDCA minimum one year, या फिर और करके जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपके मतलब की बात है बीटेक बीटेक और बीई दोनों को अलाउ किया गया है, बैचलर इन इंजीनियरिंग या फिर बैचलर इन टेक्नोलॉजी बीटेक, किस किस ब्रांच से, computer science, CS, information technology, electronics and communication, वही सारी की सारी ब्रांचेज हैं। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की जितने भी ब्रांचेज होती हैं, जिनके मिक्स करके ब्रांचेज जितने भी बनी हुई हैं, वो सारी की सारी ब्रांचेज इसमें अवेलेबल हैं। Electronics and instrumentation control, telecommunication and instrumentation, और साथ साथ में कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वालों के लिए बीएससी जिन्होंने किया हो उनके लिए भी है यहाँ पे चांसेस। और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, जिसको बीसीए आप लोग कहते हैं, BCA from a university establish by the law of India, law in India. तो यहाँ पे भारत में जो भी इंस्टीट्यूट है वहाँ से आपने अगर ये ये सारी की सारी डिग्री आपने रखी है तो यहाँ पे बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के पद पे आप ज़रूर फॉर्म फिल कर सकते हो। और ये वैकेंसी जो है ये बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। अगर आपने प्रिपरेशन सही ढंग से कायदे से करा तो इस वैकेंसीज में आप अपनी जगह बना सकते हैं डेफिनेटली। और बहुत सारे बच्चों का सपना इस वैकेंसी से ज़रूर पूरा हो सकता है, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें गाइस यहाँ पे तो टोटल आपके पास दस हज़ार वैकेंसी लगभग लगभग है। मैं आपको फिर से अगेन उसी पेज पे ले चलना चाहूँगा, फर्स्ट पेज पे, जहाँ पे आपको नंबर ऑफ टोटल वैकेंसी दिखाया था मैंने। ये देखिए यहाँ पे बेसिक वाले के लिए नौ हज़ार आठ सौ बासठ है और दो सौ पंचानवे लगभग सीटें थी जो वरिष्ठ वाले के लिए थी, और टोटल है दस हज़ार एक सौ सत्तावन। मतलब ज़्यादातर स्टूडेंट जो बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए फॉर्म फिल करेंगे वहाँ पे उनको ये एक बात तो बहुत सीधे तौर पे समझ में आ रही है कि उनके पास क्वालिफिकेशन के रूप में C S, I T, E C, double E, triple E, E C E, इन सभी ब्रांचेज में और जो भी ब्रांचेज वहाँ पे मेंशन किया था मैंने, इन सभी ब्रांचेज से अगर आपके पास बीटेक है तो आप डेफिनेटली बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए फॉर्म फिल कर सकते हो। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि क्या सर इसमें कौन-कौन से बच्चे फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्या अदर स्टेट वाले अवेलेबल हैं, इसमें भर सकते हैं, अदर स्टेट के बच्चे यहाँ पे एलिजिबल हैं? तो बिल्कुल हाँ, इसका जवाब है बिल्कुल हाँ, अदर स्टेट के बच्चे भी भर सकते हैं। और ऑनलाइन आवेदन होगा, वही उसी तरीके से जैसे आर एस एम बी की जितने भी वैकेंसीज आती हैं, एस एस ओ I D आपको बनानी पड़ती है, पहले से आपने कोई एग्जाम दिया होगा तो आप इस वेबसाइट पे जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। गाइज कुछ कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है यहाँ पे आपको दिखा दूँ। यहाँ पे देखिए।
यहाँ पे एक पॉइंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, देखिए इसी को, इसी का इंतजार कर रहे होंगे बहुत सारे बच्चे। पैसा वगैरह कितना है वो सब तो बता ही दूंगा। राजस्थान राज्य से भिन्न अन्य राज्यों के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर यानी कि ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों को सामान्य वर्ग का अभ्यर्थी माना जाएगा, यानी कि उनको जनरल कैंडिडेट की तरह ट्रीट किया जाएगा और जो भी जनरल कैंडिडेट का जो शुल्क होगा सामान्य अभ्यर्थियों का वो उनको पे भी करना होगा, ठीक है। और फी जो है बहुत ही नॉमिनल रखी गई है, फी बहुत ज़्यादा नहीं है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फी के बारे में, सामान्य वर्ग के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है चार सौ पचास रुपये, चार सौ पचास रुपये की निर्धारित की गई है फी। और बाकी जो राजस्थान के जो कैटेगरी वाले होंगे स्टूडेंट जो कि राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर, उनके लिए तीन सौ पचास रुपये और बाकी अनुसूचित जाति जनजाति के लिए यहाँ पे दो सौ पचास रुपये की फ़ी रखी गई है। तो गाइज डेफिनेटली ये एक आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जिन बच्चों को इंतज़ार था, जिन बच्चों के, हाँ एक बात ज़रूर है कि यहाँ पे इसमें सिविल वालों के लिए नहीं है वैकेंसी, मैकेनिकल वालों के लिए नहीं है, लेकिन हाँ जिन ब्रांचेज के लिए वैकेंसीज हैं, इसी इलेक्ट्रिकल वाले जो इंतज़ार में थे कि एक अच्छी खासी वैकेंसी आए, और बाकी जो बच्चे हैं जो वेट कर रहे हैं अभी राजस्थान में देखो एक के बाद एक के बाद एक वैकेंसी पे वैकेंसी आई जा रही है। इसके साथ आपको एक बात और बताऊंगा, अभी राजस्थान में पंचायती राज्य की भी अच्छी खासी सीटें आने वाली हैं जिसमें आप लोग बहुत सारे बच्चे एलिजिबल होंगे। तो कंप्यूटर अनुदेशक में तो ईसी और इलेक्ट्रिकल वालों ने तो और सीएस वालों ने तो धूम मचा देना है, ये तो बात है। यहाँ पे आपकी प्रिपरेशन अगर कायदे से चलेगी, अगर आपने सही मायने में सही तरीके से प्रॉपर डायरेक्शन में प्रिपरेशन करा तो डेफिनेटली इन एग्जामिनेशन को आप निकाल सकोगे। इसके बारे में, इसके सिलेबस के बारे में, इसका प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, किस तरीके से आपको पढ़ना है, कौन से सब्जेक्ट को वरीयता देनी है, उसके बारे में हम सेपरेट एक वीडियो जरूर बनाएंगे। लेकिन इस वीडियो में केवल और केवल आपको ये बताना था कि यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन पत्र ऑफिशियल वेबसाइट पे निकाला जा चुका है नोटिफिकेशन, और आपको फॉर्म फिलिंग भी, फॉर्म फिलिंग की डेट भी इसमें दे रखी है, फॉर्म फिलिंग भी जल्दी स्टार्ट हो रही है और आप फॉर्म फिल कर सकते हो। साथ ही साथ आपको सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज गाइज बहुत ज़्यादा है, है ना। नंबर ऑफ वैकेंसीज ज़्यादा होने की वजह से ये मत समझ लेना कि ऐसे ही सिलेक्शन हो जाएगा, आपको यहाँ पे प्रॉपर एफर्ट लगाने पड़ेंगे, ठीक है। कुछ डॉक्यूमेंटेशन भी चाहिए जो वहाँ के राजस्थान के स्टूडेंट होंगे उनके लिए। तो यहाँ पे सभी के सभी स्टूडेंट जितने भी हैं, तो यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो कि जितने भी स्टूडेंट हैं उनको रिजर्वेशन का बेनिफिट केवल और केवल उनको मिलेगा, चाहे वो ओबीसी के हों या एससी के हों, एसटी के हों, जो राजस्थान के हैं, जैसा कि हमेशा से होता आया है, ठीक है।
और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, जैसे कुछ बच्चे पूछ रहे होंगे कि सर जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया है, जो पर्टिकुलर बच्चों को छूट मिलती है, उनके भी क्राइटेरिया इस नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन किए गए हैं, तो उनको भी आप लोग इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पे डाउनलोड कर देंगे, वहाँ से भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो गाइज़ एक वीडियो मैं ज़रूर इसके बाद नेक्स्ट वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा जिसमें आपको ये डिस्कस करूँगा मैं कि किस तरीके से इसके सिलेबस को आपको कवर अप करना है और कौन-कौन से पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट रूप से आपको पढ़ने की आवश्यकता है। ठीक है, तो definitely it's a good good news. और जो भी हैं हमारे इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के फैकल्टीज़ जो हैं वो आपको इन्फॉर्म करेंगे प्रॉपर सिलेबस के बारे में। सीएस के लिए भी हम लोग, सीएस वाले बच्चे जो हैं यहाँ पे इस वीडियो को देख रहे हैं, उनके लिए भी हम लोग डेफिनेटली एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें उनका डिटेल्ड सिलेबस डिस्कस करेंगे और क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पे पढ़नी है वो आपसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो भी है, जो भी बच्चे पूछ रहे थे कि एज, एज का क्राइटेरिया जो है ना, एज का क्राइटेरिया एक बार आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आयु में लिखा हुआ है कि 1 जनवरी 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो तथा 40 वर्ष का ना हुआ हो। ठीक है, यानी कि 18 से 40 वर्ष की कैटेगरी में अंदर आते हो आप तो इन फॉर्म को फिल कर सकते हो आप 100%। ठीक है, कुछ एज रिलैक्सेशन भी है अदर अदर कैटेगरी, जैसा मैंने बताया था पहले ही आपको, है ना। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फाइव वर्ष, फाइव ईयर की यहाँ पे है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग इनके लिए, और यहाँ पे 10 वर्ष का है अनुसूचित जाति, जनजाति, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, महिला अभ्यर्थी जो राजस्थान के स्थायी निवासी हैं के मामले में 10 वर्ष की छूट दी जाएगी। ये केवल राजस्थान वाले स्टूडेंट के लिए है। ठीक है गाइज, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको सारी की सारी जानकारी जो है वो सही तरीके से मिल गई होगी। जितने भी बच्चे हैं जो स्टूडेंट इस एग्जामिनेशन के फोकस करके पढ़ना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको सारी की सारी अपडेट और क्लासेस जो भी चलती हैं यूट्यूब पे भी चलती हैं, पेड बैचेज में डिटेल्ड क्लासेस भी चलती हैं, उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं जिनको ज्वाइन करना हो। साथ ही साथ आपको लास्ट में यही बताऊंगा कि आज आप सभी के लिए, आप सभी के सपोर्ट से इस चैनल के जो सब्सक्राइबर हैं वो 400 के होने वाले हैं, बस कुछ ही सब्सक्राइबर्स बचे हैं। तो जैसे ही कंप्लीट होते हैं 400 के, एक छोटे सा सेलिब्रेशन आप सभी के लिए रखा गया है, उसमें कुछ आपके लिए अनाउंसमेंट भी होंगी। और सबसे अच्छी बात है कि इसके साथ साथ आपको कुछ नए फैकल्टी से इंट्रोड्यूस भी कराएंगे हम लोग। ठीक है, तो थैंक यू गाइज, एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे फिर next video. Thank you so much.